नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है, कब चालू होगा देश का अपना gps सिस्टम। केंद्र सरकार ने 26 सितंबर को media रिपोर्टों के सुझाव के बाद यह स्पष्टीकरण दिया कि वह स्वदेशी navigation सिस्टम को महीने भर के भीतर अनिवार्य करना चाहता है। इस हेतु केंद्र सरकार ने स्मार्टफोन में स्वदेशी global positioning system NAVIC NavIC की अनुकूलता पर चर्चा करने के लिए मोबाइल निर्माताओं के साथ बैठक भी की। हालांकि इस बैठक में NAVIC के कार्यान्वयन के लिए कोई समय सीमा तय नहीं की गई है। NAVIC यानी नेविगेशन विथ इंडियन कॉन्स्टेलेशन भारत का स्वदेशी क्षेत्रीय नेविगेशन उपग्रह प्रणाली है। इस सिस्टम को पहले IRNSS यानी Indian regional navigation satellite system के नाम से जाना जाता था। 2016 में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इसे NAVIC नाम दिया। आपको बता दें कि IRNSS में आठ उपग्रह हैं, जिसमें भू स्थिर कक्षा में तीन उपग्रह और भू समकालिक कक्षा में पांच उपग्रह शामिल हैं। इसका मुख्य उद्देश्य भारत और उसके पड़ोस में विश्वसनीय स्थिति, नेविगेशन एवं समय पर सेवाएं प्रदान करना है। IRNSS की सटीकता 20 से 30 मीटर जबकि दायरा भारतीय सीमा से 1500 किलोमीटर तक माना जाता है। वैश्विक निकाय 3GPP यानी कि थर्ड जनरेशन पार्टनरशिप प्रोजेक्ट द्वारा इसे प्रमाणित किया गया है। उल्लेखनीय है कि वर्तमान में चार वैश्विक नेविगेशन प्रणाली हैं: अमेरिका का gps, रूस का ग्लोनास, यूरोपीय संघ का गैलीलियो और चीन का बाइदू। इसके अलावा दो क्षेत्रीय प्रणाली भी हैं, भारत का NAVIC और जापान का QZSS। भारत को NAVIC के माध्यम से सेवा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता और राष्ट्रीय सुरक्षा को मजबूत करने में सहायता मिलेगी।